नमस्कार दोस्तों, Sunil Rege ki Tasty Dishes में आज आपका फिर स्वागत कर रहा हूँ। और जब मैंने ये चैनल की शुरुआत की थी तभी मैंने सभी दोस्तों को बोला था कि मैं आपको फ्रेश वेजिटेबल्स, फ्रेश फ्रूट्स, इन सारी चीज़ों के बारे में भी जानकारी देता रहूँगा। तो आज मार्केट से मैं जो चीज़ें लेके आया हूँ वो आपको इस वीडियो के माध्यम से या मेरे चैनल के माध्यम से दिखाने का एक ही मकसद है कि आप फ्रेश फ्रूट्स और फ्रेश वेजिटेबल्स यदि खाते हैं तो निश्चित रूप से आपकी सेहत के ऊपर इसका अच्छा परिणाम होता है। और या तो आप मॉल में जाके जो चीज़ें लाते हैं, कई बार वो चीज़ें इतनी फ्रेश नहीं होती हैं। तो देखिए आप कितनी फ्रेश चीज़ें दिख रही हैं। ये आप जैसे कि देख रहे हैं मेथी है। मेथी आप देखिए एक एक पत्ता बिल्कुल खिला खिला और ताज़ा है। वैसे ही आप यदि बैंगन की तरफ देखेंगे तो बैंगन का ये डंठल तक हरा है। और ये मूली है जो इसे खोपरा मूली कहते हैं। और इन चीज़ों के रेट्स भी अभी मैं अब आपको बताऊंगा तो आप चौंक जाएंगे। हालांकि मैं इंदौर से बोल रहा हूँ और इंदौर में रहता हूँ। यहाँ पर सब्जियाँ बहुत ही अच्छी मिलती हैं और रेट्स भी बहुत रीज़नेबल होते हैं। ये जो पालक आप देख रहे हैं, ये इतना सारा पालक केवल पंद्रह रुपए का है। ये जो मेथी देख रहे हैं ये बीस रुपए किलो है और मूली दस रुपए की है। दस रुपए के यानी बीस रुपए किलो केवल बैंगन है। और वैसे ही आप देखिए मटर, ये जो मटर है फ्रेश छिला हुआ मटर कितना फ्रेश लग रहा है। गोभी, ये गोभी केवल बीस रुपए की है। आप आश्चर्यचकित भी हो सकते हैं यहाँ के रेट से। I do not know आप लोग कहाँ से देख रहे हैं या कहाँ से देख रहे होंगे, पर मेरे कुछ मित्र हैं जो पाकिस्तान में भी हैं। मित्र तो नहीं कहूँ, मेरे देखने वाले भी हैं वीडियो को, वो देखकर और इसको सुनकर आश्चर्यचकित होंगे। ये टमाटर जो है वो तीस रुपए किलो है और ये देसी टमाटर है। और इसकी पहचान देखिए आप, एकदम ये डंठल तक अभी हरा है। तो इस तरह से आप जब फ्रेश वेजिटेबल्स और फ्रूट्स खाते हैं तो जैसा मैंने बताया कि आपकी सेहत बनी रहती है या सेहत में अच्छा सुधार होता है। वैसे ही आप देखिए ये अमरूद आप बोलते हैं, हम यहाँ पे जाम बोलते हैं, ये संतरा भी है और ये अभी यहाँ पर साठ रुपए किलो है और संतरा भी सौ रुपए के बारह संतरे मिलते हैं। तो इस तरह से आप यदि मार्केट में जाकर, सब्जी मार्केट या आपके फ्रूट मार्केट्स में जाकर सब्जियां लाएंगे तो आपको फ्रेश सब्जी मिलेगी और इसका आप आनंद उठा सकते हैं। तो धन्यवाद आपको आपको ये जानकारी कैसी लगी ज़रूर शेयर करें, लाइक करें। यदि आपको, आप लाइक करते हो तो शेयर ज़रूर करें और बेल आइकन का बटन दबाना न भूलें। Thank you so much.